बॉलिवूट की पॉपॉलर एक्टरस में से एक किनिज आती हैं करिश्मा कपूर आज के समय में करिश्मा भले ही फिल्मी परदे से दूरी बनाती हुई नजर आती हूँ लेकिन कहीं ना कहीं लैम लैट में बनी ही रहती हैं कभी अपनी पर्सनल लाइफ के चलते तो कभी अपनी लाइफ स्टाइल के चलते हमेशा ही करिश्मा कपूर लैम लाइट में रहती हैं वही हाल ही में करिश्मा कपूर ने वैब सीरिस के जरिये धमाल मचा कर रख दिया जिहां दोस्तों हम बात कर रहे हैं यहां पर करिश्मा की वैफ सीरीज मेंटल हुड के बारे में लेकिन जहां एक ओर करिश्मा ने इतना नाम कमाया है तो वहीं करिश्मा ने अपनी जिंदिगी में कई उतार चड़ा भी देखे हैं चाहे उनकी शादी शुदा जिंदिगी हो या फिर एक्टरस बनने से पहले का वो दौर जब करिश्मा ने काफी स्ट्रगल किया था जी हाँ दोस्तो जानकारी के लिए आपको बता दें कि करिश्मा ने एक इन्टर्व्यू में खुलासा किया था कि कैसे उन्हों ने अपनी जिंदिगी में कितने उतार चड़ाब देखे थे उन्होंने अपने इंट्रिव्यू में बताया था कि उनकी मा बविता कपूर ने उनकी परवरिस्त कैसे की थी करिश्मा अपने इंट्रिव्यू में बताती हुई नजर आई थी कि मुझे सबसे ज़ादा जो चीज प्रेडित करती है वो यह है कि मेरी माँ ने मेरी परवरिष्ट कैसे की, हमें कैसे रखा एक famous family से ब्लॉंग करने के बावजूर हमें एक साधरर जीवन जीना सिखाया मैं और मेरी बहन इस्कूल बस से जाते थे और कॉलेज के लिए लोकल ट्रेन का सहारा लिया करते थे मेरी माँ ने सिखाया कि कैसे अपनी जड़ों से जोड़े रहकर अपने अंदर आत्म विश्वास को बनाए रखे वह एक्टिंग के लिए मेरे जुनूर और मेरी जज़क के बारे में अच्छे से जानती है लेकिन जहां एक और करिश्मा कपूर ने अपनी लाइफ में इस तरीके के उतार चड़ाब देखे और अपनी ऐसी जिंतिकी जी उन्होंने एक्टरस बनने से पहले तो वहीं एक्टरस बनने के बाद करिश्मा ने अपनी दमदार एक्टिंग का लोहा भी बनवाया करिश्मा कपूर ने पॉपलर एक्टरस के तौर पर तो काम किया साथ ही साथ टीवी टाउन की दुनिया में बतोर जज़ के तौर पर भी नज़र आई सोशल मेडिया पर आज के समय में करिश्मा काफी एक्टिव रहती है और हमेशा ही लाइम लाइट में बनी रहती है हमारे साथ की खास रिपोर्ट में दर्श पर इतना है तब तक के लिए आप देखते रहेए नेक्स्ट नाइन न्यूस